नमस्कार दोस्तों, mutual fund की जब भी बात आती है तो हमारे दिमाग में सिर्फ एक चीज आता है, रिटर्न। यार इतना हवा बना के रखे हैं लोग ना, रिटर्न्स कितना मिलेगा। आप एफडी पे थे, सात आठ परसेंट के रिटर्न्स पे थे तो बहुत खुश थे भैया, सात आठ percent, that's we all are satisfied हाँ विथ सेवन एट परसेंट रिटर्न्स। फिर आया शेयर मार्केट। अब शेयर मार्केट आया तो कंफ्यूजन ये पैदा हो गई कि भाई शेयर मार्केट में जब पैसा हम इन्वेस्ट करेंगे और हमें शेयर मार्केट की नॉलेज नहीं है तो हमारा कैपिटल भी लॉस हो जाएगा। अभी बात सही है, बहुत सारे लोगों ने लॉस किया है, बहुत सारे रो रहे हैं और चिल्लाते भी है शेयर मार्केट में बिल्कुल मत जाना, जुआ है, एकदम बर्बाद कर देगा आपको। <laughs> ये भी बात सही है। लेकिन उसके बाद फिर mutual fund की बात आती है। mutual fund यानी कि आपको बहुत ज्यादा शेयर मार्केट में जानकारी नहीं होनी चाहिए, नहीं भी है तो चलेगा, है तो फिर तो भाई बल्ले बल्ले है, और नहीं है तो मैं तो हूं ना बताने वाला भाई शेयर मार्केट क्या होता है, mutual fund क्या होती है, क्या क्या चीजें चेक करना पड़ता है। बहुत सारे मेरे वीडियो पड़े हैं मेरे चैनल पे, पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दिए क्योंकि इस तरह के कंटेंट रेगुलर बेसिस पे अपडेट होते रहते हैं। आज हम बात करेंगे रिटर्न्स के मामले में कौन से ऐसे mutual fund है जो साठ परसेंट तक का एनुअल रिटर्न्स बना के दिया है, सिक्सटी परसेंट। अब इसको देखकर लगता है कि क्या ऐसा पॉसिबल है? भाई मैं थोड़ी बोल रहा हूं पॉसिबल है कि नहीं पॉसिबल है, चलो देख लेते हैं कितना पॉसिबल है कितना नहीं है। सबसे मेन हमारा जो पहला जो है वो है बंधन का small cap fund, Bandhan small cap fund, इसको क्वांट हटा दो, बंधन स्मॉल कैप फंड है। इसने लगभग सिक्सटी सेवन परसेंट का रिटर्न्स बना के दिया है, सिक्सटी सेवन परसेंट का रिटर्न्स बना के दिया है। और इसकी जो नेट एसेट्स वैल्यू चल रही है वो लगभग थर्टी फोर, थर्टी फाइव के करीब चल रही है। स्मॉल कैप है, वॉलेटिलिटी है, लॉन्ग टर्म में आप इसमें पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, अच्छा खासा रिटर्न्स बना करके आपको देगा। इसके अलावा जो हमारा फंड है वो है हमारा quant value fund. Quant value fund जिसकी अभी हम लोग बात करें, लगभग इसने भी सिक्सटी फाइव परसेंट का रिटर्न्स बना के दिया है। और इसकी जो एनवीए नेट एसेट्स वैल्यू है थोड़ी सी अधिक है, थोड़ी सी अधिक है मतलब लगभग दो सौ सैंतीस के करीब चल रही है। और आपको एनवीए के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, नेट एसेट्स वैल्यू के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। आप जितना पैसा करोगे उतना आपको अलॉट होगा, इसमें बहुत ज्यादा हमको फर्क नहीं पड़ता है। तो ये भी सिक्सटी फाइव परसेंट का रिटर्न्स बना के दिया है। आप चाहो तो इसमें पैसा लॉन्ग टर्म के लिए क्या कर सकते हो, इन्वेस्ट कर सकते हो। इसके अलावा हमने जो फंड लिया है वो है महिंद्रा का <coughs> सॉरी महिंद्रा का स्मॉल कैप फंड। अब महिंद्रा एक जानी मानी ऐसे एक भाई संस्था है जहां पे आप पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। महिंद्रा भी किसी से कम नहीं है, इसने भी लगभग आपको सिक्सटी सिक्स परसेंट का रिटर्न्स बना के दिया है। आपको साठ सत्तर परसेंट का रिटर्न्स अगर mutual fund दे रहा है, इसका मतलब समझ रहे हो भाई, इसमें एक अच्छी पोटेंशियल है, अच्छा रिदम है, अच्छा काम कर सकता है और इसमें आपको पैसे इन्वेस्ट करने चाहिए। लॉन्ग टर्म में आप इसमें पैसे आप क्या कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं।
इसकी इसकी एनवीए चल रही है सोलह रुपए, यानी बहुत कम एनवीए, नेट एसेट्स वैल्यू है, यानी आपको सौ रुपए अगर पैसा इन्वेस्ट करते हैं इसमें तो आपको लगभग पाँच छः करीब आपका क्या होता है, आपको यूनिट अलॉट हो सकता है। तो थोड़ा सा यूनिट देखने में अच्छा लगता है कि ज़्यादा यूनिट अलॉट हो रहा है, दो सौ पाँच सौ आप पैसे आप क्या कर सकते हैं इसमें एसआईपी कर सकते हैं, तो आप लॉन्ग टर्म के लिए ये बेहतरीन फंड साबित हो सकता है। इसके अलावा जो है वो quant mid cap fund, mid cap fund में थोड़ा सा रिस्क कम होता है, तो आ, बहुत ज़्यादा कम की नहीं बात करते हैं भैया, थोड़ा सा ही, लेकिन इसने भी क्या किया है भाई, आपको 61% का रिटर्न्स बना के दिया है, 60% के ऊपर 61% के रिटर्न्स। और इसकी जो एनएवीए चल रही है, नेट एसेट वैल्यू चल रही है, वो लगभग 213 के करीब चल रही है। एनएवीए थोड़ी सी अधिक है, एनएवीए होने से मतलब नहीं है, मैंने बार बार पहले से बोल रहा हूँ। और ये फंड में भी पोटेंशियल है, लॉन्ग टर्म में आपको एक अच्छा खासा रिटर्न्स बना करके दे सकता है। इसके अलावा जो हमने फंड लिया है वो है ITI small cap fund. ITI small cap fund ये भी लगभग 60% का रिटर्न्स बना करके दिया है। रेगुलर प्लान की बात करें, 60% का रिटर्न्स बना के दिया है। और इस फंड की जो एनएवीए चल रही है, नेट एसेट्स वैल्यू चल रही है, वो लगभग तेईस रुपए चल रही है, यानी बहुत अधिक इसकी एनएवीए नहीं चल रही, तेईस रुपए एनएवीए है। तो आप इस फंड में भी आप पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म में। और मेरे चैनल पे जब भी आप आते हैं तो हम आप देखे होंगे, पूरी वीडियो सीरीज देख लीजिए, इसमें हम आ, आप लोगों को फाइनेंशियल गाइडेंस करते रहते हैं। रेगुलर बेसिस पे मेरा अपडेट्स होता रहता है, वीडियो अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग वीडियोस मैं लाता रहता हूं, तो हो सकता है कि कुछ वीडियोस आपके लिए भी बेनिफिशियल हो जाए। तो शेयर कर दिया करिए, सब्सक्राइब कर दिया करिए, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।